दोस्तों आज की इस वीडियो आप देखेंगे यहाँ पर काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था कि यहाँ पर जैसे कि एक यूनिवर्सिटी का एग्जामिनेशन फॉर्म कैसे भरा जाता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी कमेंट आए थे इसलिए हम बना रहे हैं, लेकिन ये वीडियो नहीं तो बनाना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर देखिए जैसे कि आपको कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, इस प्रकार से हम इस वीडियो के माध्यम से पूरा आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर ये कि जैसे आपको यूनिवर्सिटी में जाना है, वहाँ से आपको यूनिवर्सिटी फॉर्म के नाम से आपको एक, एक फॉर्म ले लेना है, जो भी आप कोर्स कर रहे हैं वहाँ से जेएस यूनिवर्सिटी से। इसके बाद आपको सबसे पहले क्या करना है कि यहाँ पर आपको जो भी आपके डॉक्यूमेंट इसमें लगाने हैं वो भी आपको बताऊँगा और क्या-क्या आपको लगाना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जेएस यूनिवर्सिटी शिकोहाबाद फिरोजाबाद आपको इस प्रकार का एक, इस प्रकार का एक फॉर्म मिल जाएगा। ठीक है, तो इसमें क्या-क्या भरना है वो आपको देखेंगे। देखिए यहाँ से मैं स्टार्टिंग से बताता हूँ आपको, यहाँ से स्टार्टिंग से आप देख सकते हैं कि जैसे यहाँ पर देखिए, जैसे कि यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखेगा कोर्स नेम। ठीक है, कोर्स नेम में आपको क्या भर सकते हैं, जैसे कि कोर्स नेम में आपको भरना है जैसे कि B tech, diploma, M C A, M B A, B B A, B B, B S C, जो भी है आपको जो भी है यहाँ पर आपको भर देना है। ठीक है, इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है यहाँ पर ब्रांच स्पेसिफिकेशन। ठीक है, इस ब्रांच, ब्रांच जैसे कि आप B.TECH कर रहे हैं C S A, mechanical, diploma engineering, यानी DIPLOMA कर रहे हैं इंजीनियरिंग से, यानी कि double E, electrical engineering, mechanical engineering, automobile, काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। ठीक है, जैसे B S C का मैथ, बायो, या फिर आप कंप्यूटर साइंस से यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या है कि B S C भी पहले सेमेस्टर में नहीं थी, लेकिन अब हो, हो चुकी है, लेकिन सेमेस्टर आपको यहाँ पर अब भरना पड़ेगा, क्योंकि सेमेस्टर में जैसे कि आपको जैसे कि B.TECH का फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ, फिफ्थ या सिक्स, सेवन, एट, कोई भी सेमेस्टर हो सकता है आपका, वो आपको यहाँ पर भरना है। इसके बाद EXAM FORM NUMBER में कुछ नहीं भरना है, वो अपना कर देंगे। इसके बाद आपको एक पासपोर्ट साइज यहाँ पर फ़ोटो लगा देना है। ठीक है, यहाँ पर पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगा देंगे। लगाने के बाद आपको क्या करना है आगे, यहाँ पर जैसे कि आपको समझ में आ चुका होगा, जैसे कि मैं थोड़ा यहाँ पर लिख देता हूँ जिससे कि आपको क्लियरिटी हो सक, हो सके। देखिए यहाँ पर आपको जैसे कि लिखना है B.TECH, ठीक है, जैसे कि आप थोड़ा समझ रहे हैं, जैसे कि B.TECH लिखना है, जैसे कि हम पेंसिल से कर लेते हैं, यहाँ पर आपको लिखना है B.TECH, ठीक है, जैसे यहाँ पर आपको B.TECH या फिर आपको यहाँ पर जैसे कि सी एस जो भी है, और यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर आपको फ़ोटो लगाना है। अब इसके बाद हम चलते हैं आगे। इसके बाद आपको क्या है, एनरोलमेंट नंबर, चौथे नंबर पे आपको मिलता है एनरोलमेंट नंबर। देखिए आपको क्लियरिटी समझ में आ जाएगा, लेकिन आपको वीडियो को पॉज ना करिए। जैसे देखिए एनरोलमेंट नंबर में आपको क्या मिलता है, एनरोलमेंट नंबर में आपको जैसे अगर आप फर्स्ट, फर्स्ट सेमेस्टर में हैं या फिर फर्स्ट ईयर में तो आपको नहीं मिलेगा, इसको भरने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर आपको जैसे एनरोलमेंट नंबर मिलता है, जैसे आपने देखा होगा जे करके मिलेगा, यानी जे अठारह दस बारह अड़तालीस जो भी आपको मिलेगा यहाँ पर आपको भर देना है।
इसके बाद आपको मिलता है अगला पॉइंट मिलता है कि स्टूडेंट नेम कैपिटल में, यानी सब कुछ कैपिटल में लिखना है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप जो हाई स्कूल यहाँ पर दिया गया है कि हाई स्कूल में, हाई स्कूल मार्कशीट में आपको जो नाम लिखा है वो यहाँ पर आपको फिलअप करना है, यानी कि अपना कैपिटल में लिखना है। जैसे कि आप लिख सकते हैं, जैसे जैसे आप लिख सकते हैं पुष्पेंद्र कुमार या फिर और जैसे मुकेश कुमार, कुछ भी लिख सकते हैं, अपना जो अपना नाम है वो लिखेंगे। इसके बाद आप क्या करेंगे, फादर्स नेम में अपने फादर्स का नाम लिखना है जो कि आपको हाई स्कूल की मार्कशीट में दिया गया है, ठीक है। इसके बाद आपको हम आगे चलते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, जैसे कि यहाँ पर हम आ चुके हैं। अब इसके बाद पूरा हम बताने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक आपको रहना पड़ेगा। तो देखिए मदर्स नेम में आपको यहाँ पर कैपिटल में भरना है, जो भी आपकी मदर्स नेम है यहाँ पर आपको कैपिटल भरना है, ठीक है। इंग्लिश के इंग्लिश में भरना है, हिंदी में नहीं भरना है कोई फॉर्म। इसके बाद आपको एट्थ पॉइंट में आपको क्या मिलता है, यहाँ पर देखिए एट्थ पॉइंट में आपको मिलता है कि यहाँ पर आपको अपना एड्रेस लिखना है, ठीक है। यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक एड्रेस लिख देना है। एड्रेस लिखने के बाद यहाँ पर आपको पिन कोड लिख देना है, जो भी आपका two zero five one two one या कोई भी है, आपको यहाँ पर भर देना है। अब भरने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि नाइन्थ पॉइंट में क्या है कि आप यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अपनी अपनी डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जेंडर यानी मेल या फीमेल, इस पर आपको टिक करना है, ठीक है। अब इसके बाद स्टेटस रेजिडेंट, ठीक है, तो यहाँ पर आपको रेगुलर रहने वाले हैं या फिर आप डेस्टे मतलब डेस्टिनेशन से करने वाले, तो आपको यहाँ पर रेगुलर पर टिक करना है। इसके बाद ट्वेल्व पे जाएंगे तो यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस डाल देना है। और थर्टीन पे आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको कैटेगरी में जनरल, ओबीसी, एससी या फिर एसटी यहाँ पर आपको भरना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि जनरल है तो ओबीसी, जैसे जो भी आप है इस पर टिक लगा दीजिएगा। इसके बाद आते हैं यहाँ पर आधार कार्ड नंबर, जैसे कि Aadhaar card number, Aadhaar card number यहाँ पर आपको भरना है। इसके बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर को भरना है, क्योंकि नंबर बाय नंबर भरेंगे तो आपका कोई भी ऑप्शन नहीं छूटेगा, ठीक है। अब इसके बाद आगे आते हैं, इसमें अब आता है सबसे मेन प्रॉब्लम कि यहाँ पर क्या चीज़ भरना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर क्या लिखा गया कि appearing subjects practical seminar project, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पे आपको क्या करना है, सब्जेक्ट कोड भरने हैं। सब्जेक्ट कोड जैसे कि आपके जब एग्ज़ाम होते हैं तब आपको मिलते हैं, या फिर आप जैसे कि आप एचओडी से पूछ सकते हैं, यानी कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट, उनसे पूछ सकते हैं। और जो भी आप एग्ज़ाम देते हैं उस टाइम आपको मिलते हैं, ठीक है। जैसे कि जैसे कि ई एम ई एम जैसे बारह छब्बीस, या फिर यहाँ पर सब्जेक्ट जैसे से जैसे सी प्रोग्रामिंग या फिर और जैसे मैथमेटिक्स। इसके बाद जैसे कि और भी कोर्सेज आपको मिलते हैं, जैसे कि उसमें फंड जैसे कि उसमें मिलता है ई ई एम ई मिलता है, अलग अलग सब्जेक्ट होते हैं, आपको भरना पड़ेगा। उसके बाद आपको प्रैक्टिकल में जो कोड होगा वो आपको हेड ऑफ डिपार्टमेंट पूछ लेना है, या फिर आपके किसी फ्रेंड का पहले का हो तो उनसे पूछ लेना है, ठीक है। यहाँ पर अपने भर देना है। उसके बाद प्रैक्टिकल नाम भरना है, जो भी आपका प्रैक्टिकल है यहाँ पर आपको फिलअप करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर सब्जेक्ट कोड भरने होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया सीएस का अलग होगा, मैकेनिकल का अलग होगा, इलेक्ट्रिकल का अलग होगा, अलग अलग होते हैं। यहाँ पर कोड भरना है। इसके बाद यहाँ पर सब्जेक्ट का नाम भरना, और यहाँ पर जैसे प्रैक्टिकल दो हैं या तीन हैं तो आप उनको बता देंगे। और यहाँ पर जैसे कि आप पूछेंगे तो आप, आपको बता दिया जाएगा हेड ऑफ डिपार्टमेंट में, और यहाँ से आप दे सकते हैं कि इसको भर सकते हैं, ठीक है। आप चलते हैं आगे। अब हमको क्या भरना है, यहाँ पर क्या क्या भरना ज़रूरी होता है, क्या भरना ज़रूरी नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिए, देखिए यहाँ पर आपको जैसे आप लिखा हुआ है कि डिटेल ऑफ प्रीवियस एग्जामिनेशन, यानी कि जो पिछली आपने किया है उसमें कौन कौन से आपने मतलब कोर्स किए हैं। तो कोर्स जैसे कि टेंथ किया हुआ है तो आपको टेंथ में यहाँ पर भर देना है। जैसे कि टेंथ, टेंथ वाली लाइन में आपको रोल नंबर भरना है, उसके बाद सब्जेक्ट भरना है, बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी भरनी है, इसके बाद ऑब्टेंट मार्क यानी कितने मार्क्स आए हुए मैक्सिमम यहाँ पे यानी पूर्णांक भरना है, कौन से साल में किया है वो यहाँ पर आपको भरते जाना है। और इसके बाद आपको डिवीज़न यानी फर्स्ट डिवीज़न सेकंड डिवीज़न और अपनी परसेंटेज को इस लाइन में भर देना है। अब आते हैं ट्वेल्थ में, तो आपको ट्वेल्थ का देख लेंगे, तो अगर आपने ट्वेल्थ की है तो आप इसको भर देंगे, नहीं तो इसको अंत तक खाली छोड़ देंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको रोल नंबर भरना है, यहाँ पर आपको सब्जेक्ट कौन कौन से, जैसे कि आपको ये नहीं लिखना है, साइंस नहीं लिखनी है, नहीं तो आपको जैसे कि सब सब्जेक्ट छोटे छोटे भर देना है, जैसे Hindi, English, math, drawing, social science और साइंस, ठीक है, इसमें भर देंगे। इसमें जो भी आपके सब्जेक्ट हैं उसको भर देंगे। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी यानी कि यूपी बोर्ड भर देंगे। ज़्यादातर अगर आप अदर, अदर स्टेट से हैं तो अदर स्टेट को भर सकते हैं। उसके बाद यूनिवर्सिटी यानी ऑप्टेंट जितना मार्क आया हुआ है उसके बाद मैक्सिमम मार्क भर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको ईयर सेलेक्ट करना है कि मतलब इंटर आपने कौन से किया, अठारह, बीस, बाईस में जो भी किया है, इसमें आप दे सकते हैं कि इसके बाद आपको परसेंटेज भर देना है। आप देखिए यूजी DIPLOMA, अगर आप DIPLOMA किया हुआ है तो आप इसको जैसे रोल नंबर जो भी चीज़ है वो भी आपको सब्जेक्ट कौन कौन सब्जेक्ट थे उसमें, मतलब मेन मेन सब्जेक्ट भरना है इसमें, ठीक है। जैसे यहाँ पर यहाँ पर कंप्यूटर साइंस लिख सकते हैं तो चल जाएगा। और ऑप्टेंट मार्क, ऑप्टेंट कितने नंबर आए हुए टोटल, टोटल मारना है यहाँ पर, और टोटल यहाँ पर जो भी पूर्णांक है वो भर देना है। उसके बाद ईयर भर देनी है और इसके बाद डिवीजन भर देनी है, ठीक है, यहाँ पर दे सकते हैं। और यहाँ पर परसेंटेज भर देना। अब देखिए अब एक नई चीज़ इसमें आ चुकी है कि जैसे कि अगर आप यहाँ पर आपको एक नई चीज़ इसमें अपडेटेड है, देख सकते हैं, पहले नहीं था, इसमें एक अपडेटेड है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या चीज़ आ चुकी है, ये कि देख सकते हैं ये वाला option scholars, scholarship registration number, यहाँ पर आपको ये भर देना है, जिससे कि जो भी अगर आपको स्कॉलरशिप अगर डला होगा, फॉर्म ना आपने भरा होगा, तो आपको ये मेंशन कर लिया जाएगा और आपका स्कॉलर ज़रूर से ज़रूर आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद हमको क्या करना है, डिक्लेरेशन को पढ़ देना, जो भी डिक्लेरेशन है। उसके बाद आपको यहाँ पर डेट डालनी है और यहाँ पर सिग्नेचर ऑफ स्टूडेंट यानी इस यहाँ पर स्टूडेंट के सिग्नेचर करने हैं।
अब देखिए यहाँ पर कि ID card, ID card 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 number देखेंगे, ठीक है। अब ये काम किसका है, ये काम किसका है, ये वाला देखिए universe for receiving, receiving slip है, ठीक है। जैसे कि आपको ये काट के दे दिया जाएगा, वहाँ से आपको ये एनरोलमेंट नंबर और स्टूडेंट नेम, फादर्स नेम बना के आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। जो भी इंचार्ज हो गए उनके उनके साइन हो जाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर नीचे, और आपको ये मतलब रिटर्न में मिल जाएगी, यानी वापस मिल जाएगी। तो आपको ये यूनिवर्सिटी फॉर्म कंप्लीट समझ में आ चुका होगा। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर लें। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद और जय भारत।